तो दोस्तो फाइनली आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रैडमी की रैडमी नोट 9 प्रो के बारे में इसको लेकर अभी तक काफी सारे लीक्स निकल के आ रहा है जिसे की दोस्तो ये कन्फर्म हो जाता है कि ये फून रैडमी की तरफ से पहला फॉन होने वाला है जो हमें 5G network के साथ देखने को मिलेगा और इस फोन में आपको quad rear camera एंडिस्ट्र हेंग परेंट सेंसर भी मिलने वाला है जो की budget category के अंदर लोंच होने वाला है और ये फोन आपको बहुत ही कमाल के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रैडमी के रैडमी नोट 9 प्रो के बारे में देखेंगे इस फोन के इस्विकेशन प्राइजिंग और लोंच देट के बारे में भी तो अगर आपको भी जाना है रैडमी नोट 9 प्रो के बारे में जादा तो बने रहें इस वीडियो में तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस फोन के डिस्प्ले के ब बारे में तो यहां पर आपको Snapdragon 735 को processor मिलेगा जो कि दोस्तों 5G network को support करता है यानि कि दोस्तों यह phone 5G network के साथ आने वाला है यह चीज तो ब्रुकुल confirm हो चुकी है और उसके साथ ही यहां पर आपको इस वाद मिलने वाला है Redmi Note 9 Pro में 464 GB 664 GB और 6128 GB और अब बात कर लेते हैं इसके camera के बारे में तो यहां पर आपको रियर्ट साइड में quad rear camera मिलने वाला है जिसका मेंन सेंसर होगा 108 मैं प्रिसल का जी हां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना इस फॉन में आपको 108 मैं प्रिसल का quad rear camera मिलने वाला है उसके साथ 16 मैं प्रिसल के कलिटा वाइट अंगल लेंस और 13 मैं प्रिसल के टेली फोटो लेंस और 8 मैं प्रिसल के एक पॉपल सेल्फी camera मिलने वाला है अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस फॉन के बैटरी के बारे में तो यहां पर आपको 5000 mh का बैटरी मिलने वाला है जो की जैसा कि आप सब जानते हैं कि Redmi Note Series की smartphone जो होते हैं वह में 14-15,000 के बीच में ही देखने को मिलते हैं तो दोस्तों यह फॉन भी आपको 14-15,000 के बीच में देखने को मिलने वाला है इंडिया के अंदर में बात करते हैं दोस्तों इसके launch date के उपर तो दोस्तों यह फॉन संद् नोट 9 Pro के बारे में कुछ confirmation और दोस्तों मैं मिलता हूँ अगली उड़ों में तब तक के लिए गुड़ बाई